Shiv Kumar VermaTraders channel पर आप सभी दर्शकों का स्वागत है। चाहें तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन जरूर दबाइएगा। Please consult your financial advisor before investing in trading. Channel का फाइव एफ रूल आपकी वेल्थ को प्रोटेक्ट करने के काम आएगा। अगर हमारी ट्रेड्स को कॉपी करना है तो हमारे साथ पेड मेंबर बन सकते हैं 299 का एडवांस पैकेज लेकर। आ गई है बड़ी खबर, Vodafone IDEA और साथ साथ में ALok Industries दोनों हमारे हिसाब से they are performing at their support level, और सपोर्ट लेवल से बहुत अच्छा बाउंस आने में ज्यादा टाइम नहीं लगता है। ALok Industries ने आज दिखाया है 5% का अपर सर्किट लगा था ALok Industries में आज। काफी अच्छी खबर है, इनको काफी बड़े ऑर्डर मिल रहे हैं। They are collaborating with their international partners Gap and other companies, जिसके चलते हुए ये अच्छी खुशखबरी ALok Industries में अभी कुछ टाइम तक और चलेगी। अगर इनका रेवेन्यू प्रोजेक्शन देखा जाए तो सितंबर का क्वार्टर एक्सपेक्टेशन ये था कि यहां पर प्रॉफिट पॉजिटिव रहेगा, बट ऐसा नहीं हुआ है, और जिसकी वजह से अभी भी 2022-23 में इनको प्रॉफिटेबिलिटी, नेट प्रॉफिटेबिलिटी नहीं आएगी, डिविडेंड की उम्मीद नहीं है इस स्टॉक में अब कुछ भी। यहां पर बाथरूम लिनन की जो रिपोर्ट आई है उसके मुताबिक यहां पर कोविड का इसके ऊपर अब इंपैक्ट पूरा न्यूट्रल हो चुका है, और यहां पर इन्होंने बताया है कि आगे चलकर ग्लोबल मार्केट में इसके लिए काफी अच्छा ग्रोथ रहेगा। यहां पर जो बात की है bath towel, bath robes and other, इनका यूजेज हाउस होल्ड में, कमर्शियल स्पेशली होटल इंडस्ट्री में बहुत ज्यादा है। और जो स्टडी की गई है North America, Europe, Asia Pacific, Middle East, Africa and rest of the world में इन्होंने आगे आने वाले 8 सालों के लिए इसका स्टडी किया गया है। स्वॉट एनालिसिस किया है जिसकी वेरियस डिटेल बताई है। और यहां पर अगर आपको कांटेक्ट करना है तो यहां पर नेवाडा यूएसए की कंपनी है, उनको आप कांटेक्ट कर सकते हैं। इस रिपोर्ट का जो समरी है ये बताया गया कि बाथरूम लिनन और रोब की जो आगे आने वाले समय में ग्रोथ रेट है अप्रॉक्सीमेटली 17% सीएजीआर की रेट से इसकी ग्रोथ बढ़ेगी आगे आने वाले 8 सालों तक। तो ये बहुत ही पॉजिटिव ट्रेंड रहेगा हमारे हिसाब से आगे इंडस्ट्री का, जिसमें ALok Industries जैसी कंपनी का नाम भी इन्होंने शामिल किया है। अब अगर आज alok का भाव देखें तो आज alok काफी अच्छा मोमेंटम रहा है। यहां पर बंद होते होते अपर सर्किट पर बंद हुआ है। देखिए मॉर्निंग से ही पॉजिटिव ट्रेंड चल रहा था, यहां पर पंद्रह रुपए चालीस पैसे से पंद्रह रुपए दस पैसे हम इसको कंटिन्यूअसली रिकमेंड कर रहे हैं बाय के लिए, और सोलह रुपए के नीचे तो ये एक खरा सोना है स्टॉक आगे आने वाले समय में। जब इसका भाव शुरू में यहां पर देखिए, जब इसका भाव काफी ऊपर चला गया था 64, हमने जब अपना वीडियो बनाने शुरू किए थे, चैनल को शुरू किया था, तो हमने कहा था कि ये काफी अनएक्सपेक्टेडली ग्रो कर रहा है, इसको यहां पर अवॉइड कीजिए। इसकी फेयर वैल्यू सोलह रुपए के आसपास है और ये अब अपनी फेयर वैल्यू के लोअर रेंज में आ चुका है, जो कि इसके लिए पॉजिटिव ट्रेंड है। यहां से लॉन्ग टर्म के बायर इसको अब यहां पर खरीद सकते हैं। ये आपको एक अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी दे रहा है। अगर मूविंग एवरेज को देखें तो 50 डे मूविंग एवरेज करंटली यहां पर अट्ठारह रुपए के आसपास है, और अगर 200 डे मूविंग एवरेज देखा जाए तो 200 डे मूविंग एवरेज भी इसने काफी पॉजिटिव मोमेंटम बनाने की कोशिश करेगा जब ये एक बार इन दोनों के लेवल को तोड़कर ऊपर जाएगा। देखिए 22 का लेवल है इसका, 50 डे मूविंग एवरेज का है 18 और 200 डे मूविंग एवरेज का 22 के आसपास लेवल है। अगर हम इसके चार्ट को देखें तो स्टडीज के बेसिस पर वॉल्यूम अब यहां पर काफी अच्छा मोमेंटम शुरू हो गया है, काफी अच्छा कंसोलिडेशन बेस बन चुका है चौदह रुपए के आसपास, इसने चौदह पचास पैसे के आसपास, और वॉल्यूम के साथ अब ये अपटिक जानी शुरुआत कर सकता है। एलिगेटर इंडिकेटर को देखा जाए तो एलिगेटर इंडिकेटर तीनों पर, पर, पर अभी भी ये सेल सिग्नल मेंटेन किया हुआ है इसने। और इसके अलावा अगर हम यहां पर मैकडी को देखें तो मैकडी का ये बाय इमर्ज होना शुरू हो चुका है। देखिए यहां से मैकडी की दृष्टि से इसने बाय सिग्नल इनिशिएट कर चुका है यहां पर। साथ साथ में अगर हम बात करें इसके दो की पैरामीटर सुपर ट्रेंड और आरएसआई, ये आपके चार्ट पर आपको हमेशा बना के रखने चाहिए, हमेशा एडवांटेज रखेंगे। आरएसआई की वैल्यू यहां पर ओवरसोल्ड जोन आ चुकी थी और देखिए यहां पर जी जिसने खरीदा है चौदह रुपए के आसपास, काफी अच्छा मोमेंटम है उनके पास में, ऑलरेडी आपको पंद्रह परसेंट का रिटर्न मिल चुका है। यहां पर सत्रह रुपए पचास पैसे तोड़ेगा तो ये इसमें टेक्निकली बाय स्टार्ट होगी, जो कि इसके लिए एक पॉजिटिव ट्रेंड बनाएगा। अगर हम वोर्टेक्स इंडिकेटर की बात करें तो वोर्टेक्स इंडिकेटर ने अभी यहां पर न्यूट्रल जोन बनाने की शुरुआत कर दी है। देखिए रेड की वैल्यू एक के नीचे आ गई 1.1 के, जो कि एक न्यूट्रल जोन समझा जाएगा। और अगर हम बात करें यहां पर इसका बुलिंजर बैंड, बैंड के बाहर निकलना क्लियर इंडिकेशन होता है, नीचे की तरफ को आप यहां पर बाय कर सकते हैं। सबसे पहला target इसका सोलह रुपए साठ पैसे का और उसके बाद में शायद ये अट्ठारह रुपए पचास पैसे की तरफ को अग्रिम होगा हमारे हिसाब से यहां पर। तो काफी अच्छा मोमेंटम है स्टॉक में, ये स्टॉक आप अपने पोर्टफोलियो में बना कर सकते हैं। अब बात करेंगे Vodafone IDEA की, जो गवर्नमेंट यहां पर इनको कन्वर्ट कर रही है इक्विटी, अपने जो डेप्ट है उसको इक्विटी में कन्वर्ट करेंगे, 1.92 बिलियन का इक्विवेलेंट कन्वर्ट होगा और सेबी का भी इसमें अप्रूवल आ चुका है। यहां पर 16,000 करोड़ रुपए मिलेंगे इससे, तेरह थर्टी थ्री परसेंट स्टेक यहां पर गवर्नमेंट को दे रहे हैं। Government of India, this is right step in the right direction. साथ साथ में इन्होंने कहा है कि अगर इक्विटी का भाव फेयर वैल्यू से नीचे, कई रिपोर्ट आ रही थी कि उसकी वजह से गवर्नमेंट यहां पर शायद नहीं इसको करेगी, बट उन्होंने कहा है the loss making telecom that quarterly reported tower companies erroneous and reported that there is such situation is not existing. There is no such rule that bars government from taking equity into the telecom if company share are below the par value. तो ऐसा कोई कंडीशन नहीं है जिसके चलते हुए ये इसकी कन्वर्जन बहुत जल्दी कंप्लीट होगा, जिससे एम्प्लॉय भी खुश और साथ-साथ में इनके कस्टमर भी काफी खुश होंगे। हमारे हिसाब से यहां पर जो इनका टावर का झगड़ा चल रहा था वो सुलझ चुका है, ऐसा नहीं होता तो दिक्कत होती। दोनों पार्टीज को अब यहां पर बैठकर इंडस टावर ने समझौता कर लिया है।
अगर टोटल डेप्ट देखें तो बैंक्स के लिए पंद्रह हजार करोड़ का डेप्ट है इनके पास में अभी। <clears throat> म्यूचुअल फंड की होल्डिंग स्टडी है और हमारे हिसाब से रेवेन्यू बढ़ेगा आगे आने वाले समय में, एआरपीयू भी बढ़ेगा इनका आगे चलकर, जैसे जैसे ये अपना प्राइस रेंज बढ़ाएंगे वैसे वैसे इसका एक्टिविटी बढ़ेगा। आइए जरा चलकर Vodafone Idea का भी हम यहाँ पर हम प्राइस देखते हैं। तो अगर IDEA की बात करें, IDEA के शेयर में आज करीब करीब आठ रुपए साठ पैसे के आसपास जाकर बंद हुआ है, ऑलमोस्ट फ्लैट चल रहा है। ये भी काफी अच्छा कंसोलिडेशन रेंज है इसका। जो लोग चाहें यहाँ आठ रुपए पचास पैसे के आसपास काफी अच्छी बाइंग लेवल है, अभी ज्यादा दूर नहीं गया, आठ रुपए साठ पैसे है। एक बार ये चलना शुरू हुआ तो बहुत जल्द ये सोलह रुपए को तोड़कर फिर अपने नए स्तर पर बनाएगा। अगर हम बात करें इसके वॉल्यूम की तो वॉल्यूम 186 मिलियन के आसपास है इसका शेयर यहां पर आज ट्रेड किया है। और अगर एलिगेटर इंडिकेटर के पास देखा जाए तो आज बहुत कंसोलिडेशन हो चुका है। उम्मीद लगाई जाएगी एक दो दिन के अंदर दोनों या तीनों पैरामीटर पर एक साथ ये जंप करेगा, जैसे ही कोई भी पॉजिटिव न्यूज आए, या तो फंडिंग अप्रूवल हो या गवर्नमेंट की इक्विटी स्टेक कंफर्मेशन आए। मैकडी ने ऑलरेडी इसको एक्चुअली बाय सिग्नल जनरेट कर दिया है। ये फर्स्ट लीडिंग इंडिकेटर होता है जो आपको बाय सिग्नल का बताता है। सुपर टेन के बेसिस पर नौ रुपए बीस पैसे का एक रेजिस्टेंस लगेगा, बट ये बहुत जल्दी कंसोलिडेशन के बाद इसको अपटिक करेगा। आरएसआई 44 जो कि एक परफेक्ट न्यूट्रल जोन के आसपास ट्रेड कर रहा है, slightly negative bias. Vortex indicator यहां पर अभी ना बाय ना सेल जोन में है। और अगर आप इसका बुलिंजर बैंड का पैटर्न देखें तो ये बैंड के पैटर्न के बिल्कुल बीचों बीच आ चुका है, कंसोलिडेशन कर रहा है, आठ के आसपास बैंडविड्थ है जो कि काफी कम बैंडविड्थ है, यहां से बंप कर सकता है। तो ये अच्छा मोमेंटम रहेगा। इसने एक साल में दस परसेंट का नेगेटिव रिटर्न दिखाया है। अगर हम साथ ट्रेडिंग करनी है तो मेल ड्रॉप करेंगे। जय हिंद।